Hi everybody, welcome to the YouTube channel of Government Girls College Taranagar. इस वीडियो लेक्चर में हम इनकम्प्लीट Dominance डिस्कस करेंगे। So let's get into it. तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कंप्लीट Dominance की। तो कंप्लीट Dominance के अंदर क्या होगा कि आप दो होमोजाइगस प्लांट्स का क्रॉस करवाएँगे और एफ वन के अंदर जो करेक्टर आएगा वो एक ही पेरेंट के आएगा। मतलब हेट्रोजाइगस कंडीशन के अंदर एक एलील अपना कैरेक्टर शो कर पाता है और दूसरा एलील जो होता है अपना कैरेक्टर शो नहीं कर पाता है। जो एलील अपना कैरेक्टर शो करता है उसको हम बोलते हैं डोमिनेंट, और जो अपना कैरेक्टर शो नहीं कर पाता उसको बोलते हैं रिसेसिव। जैसे कि हमें, अ, मोनो हाइब्रिड क्रॉस से याद आ रहा है कि कैपिटल टी स्मॉल टी अपना एफ वन हाइब्रिड था और ये कैसा था, टोल। तो यहाँ पे जो कैपिटल टी है which is responsible for tallness, ये डोमिनेंट है, और स्मॉल टी जो है रेस्पॉन्सिबल फॉर ड्वार्फनेस, ये कैसा है, ये रिसेसिव है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, कंप्लीट डोमिनेंट। तो हम समझ लेते हैं इसको डायग्रामेटिकली। तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं कंप्लीट डोमिनेंट, कंप्लीट Dominance के अंदर कि अपना जो फर्स्ट जो जीनोटाइप है, फर्स्ट प्लांट का जीनोटाइप है ए वन ए वन, और दूसरा जो प्लांट है इसका जीनोटाइप क्या है, ए टू ए टू। तो जो ए वन ए वन जीनोटाइप है ये क्या करता है, इट एनकोड्स रेड फ्लावर्स। तो इस प्लांट के जो फ्लावर्स है वो कैसे होंगे, रेड होंगे। और जो ए टू ए टू है इस प्लांट के फ्लावर्स कैसे होंगे, वाइट फ्लावर्स। चलिए अब हम दो केस की बात करते हैं। फर्स्ट केस हेट्रोजाइगस कंडीशन के अंदर फर्स्ट केस है, जैसे ए वन ए टू हम बात कर रहे हैं हेट्रोजाइगस कंडीशन में, और हेट्रोजाइगस अगर आपका रेड है तो रेड है तो किसका फिनोटाइप आ रहा है, ए वन का आ रहा है, तो A one is dominant, A two is recessive. और दूसरा जो केस है इसके अंदर क्या है, इसके अंदर जो, अ, फ्लावर्स है वो कैसे हैं, वाइट है, तो A two is dominant over A one. तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे कंप्लीट Dominance. तो either A one is dominant और ए टू is dominant. तो यहाँ पे दो टाइप की प्रोबेबिलिटी हो सकती है। अब हम बात करें इनकम्प्लीट Dominance की, तो इनकम्प्लीट Dominance के अंदर क्या होगा, हम सेम केस की बात कर रहे हैं, जब हेट्रोजाइगस कंडीशन होगी, मतलब ए वन ए टू कंडीशन के अंदर क्या होगा, जो फिनोटाइप होगा वो दोनों जो फिनोटाइप जो एक्सट्रीम फिनोटाइप्स है, मतलब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं रेड और वाइट, तो इन दोनों के बीच का होगा फिनोटाइप, इन दोनों का इंटरमीडिएट होगा। तो समवॉट हम बोल सकते हैं कि पिंक कलर का जो फिनोटाइप है वो प्रोड्यूस होगा हेट्रोजाइगस कंडीशन के अंदर। तो कंप्लीट Dominance के अंदर हेट्रोजाइगस कंडीशन में केवल एक एलील का इफेक्ट शो होता है, और इनकम्प्लीट Dominance के अंदर, अ, फिनोटाइप जो होता है वो समवॉट इंटरमीडिएट होता है, बीच का, अ, फिनोटाइप यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि एक एलील का जो, अ, इफेक्ट होता है वो समवॉट ज़्यादा प्रोनाउंस्ड होता है, मतलब, अ, कुछ हद तक ज़्यादा देखने को मिलता है। जैसे हम पिंक की बात करें तो पिंक में जो रेड का जो कलर आ रहा है वो रेड का जो इफेक्ट है वो ज़्यादा आ रहा है और वाइट का जो इफेक्ट है वो कम आ रहा है। लेकिन जो फिनोटाइप है वो यहाँ पे कैसा है, इंटरमीडिएट टाइप का है। तो इसके हम डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। So it is a phenomenon Where none of the two alleles of a gene is dominant, दोनों एलील में से कोई भी एक डोमिनेंट नहीं होता है, so that when both of them are present together a new phenotype is formed which is somewhat intermediate between the independent expression of the two alleles. मतलब यहाँ पे जब दो एलील्स एक साथ प्रेजेंट होते हैं तो दोनों में से कोई सा भी डोमिनेंट नहीं होता है और एक नया फिनोटाइप प्रोड्यूस होता है, और वो नया फिनोटाइप कैसा होता है, दोनों के बीच का होता है, इंटरमीडिएट टाइप का होता है। तो इसको मोजेक या ब्लेंडिंग इनहेरिटेंस भी कहा जाता है। तो हम ऐसा बोलते हैं कि यहाँ पे जो जीन है वो डाइल्यूट हो गया। जैसे हम बात करें कि आ, हमने क्रॉस करवाया था कैपिटल टी कैपिटल टी का स्मॉल टी स्मॉल टी से, तो अपना जो एफ वन जो ऑफ स्प्रिंग्स आई थी वो कैसी थी, वो सारी की सारी टॉल थी, just like one of the parents. तो यहाँ पे मतलब ये था कि टोल जैसे टू फाइव सेंटीमीटर टोल है तो यहाँ पे जो एफ वन ऑफ स्प्रिंग आएंगी वो भी कितनी होगी, फाइव सेंटीमीटर टॉल होंगी। तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि जो आपका जीन है, जो एलील है वो अनडाइल्यूटेड है, मतलब प्योर कंडीशन जैसा ही ओरिजिनली था वैसा का वैसा यहाँ पे एक्सप्रेस हो रहा है, इसके अंदर आ, कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं आ रहा है, तो ये अनब्लेंडेड है। और इनकम्प्लीट Dominance के अंदर क्या होता है, जीन का डाइल्यूशन हो जाता है, तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, ब्लेंडिंग इनहेरिटेंस बोलते हैं। तो कहने का मतलब यहाँ पे है, अगर हम इनकम्प्लीट Dominance की बात करें तो यहाँ पे जो प्लांट आएगा ये उतना टॉल नहीं आएगा जितना पेरेंट था, उससे थोड़ा बहुत छोटा होगा ही। तो इसको हम क्या बोलते हैं, ब्लेंडिंग इनहेरिटेंस। और इसकी डिस्कवरी किसके द्वारा की गई, कार्ल कोरेंस, सेम साइंटिस्ट जिन्होंने मेंडल के वर्क को रीडिस्कवर किया था। अब हम इसके एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं। तो पहला एग्जाम्पल है fruit sorry flower colour in snapdragon and four o'clock plant. तो स्नैपड्रैगन और फोर ओ क्लॉक प्लांट के अंदर दो टाइप के फ्लावर्स हम लेते हैं। तो पहले जो फ्लावर्स हैं वो हैं रेड, तो रेड फ्लावर वाले प्लांट, इनका क्रॉस करवाते हैं होमोजाइगस प्लांट्स जिनके फ्लावर कैसे होते हैं, वाइट। तो रेड वाला प्लांट है, इससे एक ही टाइप के गैमेट बनेंगे, ऑल विद कैपिटल आर, और वाइट वाला जो प्लांट है इससे भी एक ही टाइप के गैमेट बनेंगे, ऑल विद स्मॉल are. तो एफ वन जो ऑफ स्प्रिंग आएगी तो इसका जीनोटाइप क्या होगा, कैपिटल आर स्मॉल आर। तो ये आपकी पेरेंटल जनरेशन, ये आपके गैमेट्स और ये आपकी एफ वन जनरेशन। अब यहाँ पे अगर हम बात करें मेंडलिज्म की, जिन्होंने Dominance बताया था, तो अगर उस मोनो हाइब्रिड क्रॉस से हम अगर इसको कंपेयर करें तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, या तो F one offspring red आनी चाहिए या फिर वाइट आनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे ना तो रेड आता है ना ही वाइट आता है। ये कैसे आते हैं, ये आते हैं पिंक। तो इस प्रकार यहाँ पे जो रेड वाला जीन है, हम बोलेंगे कि रेड वाला जो एलील है ये डाइल्यूट हो गया और इसकी वजह से इसका जो इफेक्ट है वो थोड़ा सा कम प्रोनाउंस्ड हो गया।
अब अगर हम इसका सेल्फिंग करवाएं तो सेल्फिंग करवाने से हमें जो एफ टू जनरेशन मिलेगी हम देख लेते हैं उसके अंदर जीनोटिपिक और फिनोटिपिक रेशो क्या रहेगा। तो first capital R capital R ये कैसा होगा, ये होगा रेड। दूसरा कैपिटल आर स्मॉल आर कैसा होना चाहिए, pink. Capital R small R कैसा होगा, pink. Small R small R white. तो यहाँ पे अगर हम फिनोटिपिक रेशो की बात करें तो तीन टाइप के फिनोटाइप हमें मिलेंगे, रेड, पिंक और वाइट। तो इनका रेशो क्या होगा, one is to two is to one. तो वन आपका पिंक है, वन आपका सॉरी रेड है, और दो आपके क्या है, पिंक है, और एक क्या है, वाइट है। अगर हम जीनोटिपिक रेशो की बात करें तो वो भी सेम आएगा, capital R capital R one, capital R small R two, small R small R one. तो यहाँ पे फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशो सेम आते हैं। तो ये कैसे है, flower colour in snapdragon and four o'clock plant. इसका एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं हम, fruit colour in egg plant. तो एग प्लांट के अंदर दो टाइप के फ्रूट कलर देखने को मिलते हैं बेसिकली। तो पहला अपना जो है वो है पर्पल। तो पर्पल को हम यहाँ पे लिख रहे हैं कैपिटल पी कैपिटल पी, तो ये आपका हो गया पर्पल। तो पर्पल फ्रूट वाले प्लांट को हम क्रॉस करवाते हैं होमोजाइगस रिसेसिव, जैसा कि हम मान रहे हैं यहाँ पे स्मॉल पी स्मॉल पी। तो इसके जो फ्रूट का कलर होगा वो कैसा होगा, white gamete all with capital P and white वाले ऑल विद स्मॉल पी। अब इनकी जो एफ वन जो है ऑफ स्प्रिंग आएगी उसका genotype capital P small P. यहाँ पे एक्सपेक्टेड क्या था कि यहाँ पे आपके जो फ्रूट कलर है वो कैसे आने चाहिए, या तो पर्पल आने चाहिए या फिर वाइट आने चाहिए, लेकिन यहाँ पे फ्रूट कलर कैसे देखने को मिलते हैं, वायलेट। तो यहाँ पे जो आपका पर्पल कलर है ये डाइल्यूट हो जाता है और एफ वन ऑफ स्प्रिंग के अंदर आपको कैसे कलर देखने को मिलते हैं, वायलेट कलर देखने को मिलते हैं। अगर हम इसका सेल्फिंग करवाएं तो सेल्फिंग करवाने पर क्या रिजल्ट मिलता है वो देख लेते हैं। तो ये इनकी gametes capital P small P, capital P small P. तो first capital P capital P कैसा होना चाहिए, ये ये होगा आपका purple. Capital P small P कैसा होगा, violet. Capital P small P violet और स्मॉल पी स्मॉल पी। तो ये कैसा होगा, वाइट। तो यहाँ पे हम फिनोटिपिक रेशो अपना one is to two is to one आएगा। तो फर्स्ट अपना पर्पल, दूसरा अपना वायलेट और तीसरा अपना white, one is to two is to one. और इसी टाइप से आपका जो जीनोटिपिक रेशो वो भी कितना आएगा, one is to two is to one.
तो इस प्रकार इनकम्प्लीट Dominance के अंदर क्या होता है कि जो, अ, फिनोटाइप जो मिलता है आपको वो इंटरमीडिएट टाइप का मिलता है इन हेटेरोजाइगस कंडीशन। और यहाँ पे फिनोटिपिक रेशो आपको क्या मिलेगा, one is to two is to one, genotypic ratio क्या मिलेगा, one is to two is to one. तो इनकम्प्लीट Dominance जो होता है हम बोल सकते हैं कि, अ, मेंडल का जो लॉ था, जो फर्स्ट प्रिंसिपल था प्रिंसिपल ऑफ Dominance, उसका डिविएशन है, उसका एक एक्सेप्शन है, क्योंकि हम एक्सपेक्ट ये करते हैं मोनो हाइब्रिड क्रॉस के अंदर कि आपका जो, अ, फिनोटिपिक रेशो है वो थ्री इज टू वन आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे जो फिनोटिपिक रेशो वो कितना आ रहा है, one is to two is to one. So it is an exception to principle of Dominance.